नमस्कार दोस्तों, स्वागत है सभी techno world में। मेरा नाम विशाल और दोस्तों आज की इस वीडियो हम बात करने वाले M S I G P sixty six और G P seventy six laptops के बारे में, जो कि आर टी एक्स 30 Series के जी पी यू के साथ में आने वाले हैं India में। तो दोस्तों इनका लॉन्च के बारे में हमने ऑलरेडी आपको बता दिया था लास्ट वीडियो में कि कभी लॉन्च होने वाले हैं, और इसके बारे में इन डिटेल आज हम बात करने वाले हैं benchmarks के बारे में, साथ में कॉन्फ़िगरेशन के बारे में, क्या डिफरेंसेस होने वाले हैं इन दोनों Laptops में, इन सभी चीज़ों के बारे में बात करने वाले हैं हमारे आज के इस वीडियो में। तो दोस्तों कल के वीडियो मैंने आप सभी लोगों को बताया था कि ये दोनों ही Laptops जो है जी पी सिक्सटी सिक्स और जी पी सेवेंटी सिक्स ये अप्रैल 2021 में लॉन्च होने वाले हैं, जिसको एम एस आई ने हमको ऑफिशियली कंफर्म किया है। तो दोस्तों यहाँ पे नेक्स्ट मंथ में हमारे पास में दोनों ही Laptops देखने को मिलने वाले हैं, और आज हम इसके बारे में सबसे पहली चीज़ यहाँ पे इसे कॉन्फ़िगरेशन को चलिए जान लेते हैं। तो सबसे पहली चीज़ यहाँ पे अगर हम प्रोसेसर के बारे में बात करें तो इन दोनों ही Laptops में आपको टेन जनरेशन का प्रोसेसर देखने को मिलेगा, जो कि Intel core i seven processor होगा। यहाँ पे इलेवन जनरेशन का प्रोसेसर आपको नहीं देखने को मिलने वाला है, यहाँ पे टेन जनरेशन का प्रोसेसर रहेगा जो अप टू एट कोर्स तक का परफॉर्मेंस आपको प्रोवाइड करेगा। तो इन Laptops में आपको Intel core i seven ten thousand seven fifty H processor, उसी के साथ में आपको ten thousand eight seventy H processor आपको देखने को मिल जाएगा। और इसके बाद में अगर हम बात करें यहाँ पे तो ये दोनों ही जो Laptops हैं, इन दोनों ही Laptops में जो कॉन्फ़िगरेशन है एग्जैक्टली सेम है। जी हाँ दोस्तों, दोनों ही लैपटॉप जी पी सिक्सटी सिक्स और जी पी सेवेंटी सिक्स दोनों ही कॉन्फ़िगरेशन एग्जैक्टली सेम है। सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर जो डिफरेंस आपको देखने को मिलने वाला है वो है यहाँ पर डिस्प्ले साइज में। तो दोस्तों जो G P sixty six laptop है फिफ्टीन पॉइंट सिक्स इंच के डिस्प्ले के साथ में आएगा, वहीं जो G P seventy six laptop है सेवनटीन पॉइंट थ्री इंच के डिस्प्ले के साथ में आएगा। सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर जो डिस्प्ले साइज है इसमें हमको डिफरेंस देखने को मिला, बाकी सारी चीज़ें यहाँ पे एग्जैक्टली सेम है। और यहाँ पे जो मैक्सिमम आपको हर्ट्ज देखने को मिलेगा इसके डिस्प्ले में 144 हर्ट्ज का डिस्प्ले होगा, I P S display होगा। तो दोस्तों एग्जैक्टली सेम कॉन्फ़िगरेशन इन दोनों ही Laptops में आपको देखने को मिलने वाला है। सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे जो डिफरेंस होगा वो डिस्प्ले के साइज में होगा, और दोनों ही Laptops यहाँ पे तीन वेरिएंट्स में आने वाले हैं। मतलब कि आपको यहाँ पे R T X 3060, R T X 3070 और आर टी एक्स 3080 भी आपको देखने को मिल जाएगा यहाँ पे। और आर टी एक्स 3080 में आपको दो कॉन्फ़िगरेशन देखने को मिलेंगे, मतलब कि दो मॉडल्स आपको देखने को मिलेंगे दोनों ही Laptops में। एक जो वेरिएंट होगा वो एट जी बी के जी पी यू के साथ में आएगा और दूसरा जो वेरिएंट होगा वो सिक्सटीन जी बी के जी पी यू के साथ में आएगा। तो दोस्तों यहाँ पे over in all four models release होने वाले हैं और सभी में आपको यहाँ पे एट कोर्स और सिक्स कोर्स के सी पी यूज़ देखने को मिल जाएंगे। तो यहाँ पे वेरिएशंस होंगे इस सब में, तो काफ़ी सारे यहाँ पे एक्चुअली मॉडल्स हो जाएंगे, लेकिन फिर भी यहाँ पे जो ओवर इन ऑल कॉन्फ़िगरेशन रहने वाला है दोनों में ही वो सेम रहने वाला है। अब सबसे पहली चीज़ इसके बाद में चलिए कुछ यहाँ पे ओवर इन ऑल कॉन्फ़िगरेशन के बारे में बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे जो Laptops हमारे पास में अवेलेबल होने वाले हैं इसमें आपको मैक्सिमम सिक्सटी फोर जी बी तक का यहाँ पे मैक्सिमम कैपेसिटी होगी रैम की, और ऑलरेडी यहाँ पे आपको दो रैम्स इंस्टॉल मिल जाएंगे जो कि सिक्सटीन जी बी तक के होंगे यहाँ पे। और यहाँ पे जो रैम्स वर्कआउट करेंगे वो थर्टी टू हंड्रेड मेगा हर्ट्ज़ पे काम करने वाले होंगे। तो आपके पास में यहाँ पे दो सोडियम स्लॉट्स अवेलेबल हैं जहाँ पे आप रैम्स को इंस्टॉल कर सकते हैं। उसके बाद में अगर हम स्टोरेज कैपेबिलिटी के बारे में बात करें तो यहाँ पे जो Laptops आपको मिलने वाले हैं ये एम डॉट टू स्लॉट्स के साथ में आने वाले हैं। यहाँ पे आपके पास में दो एम डॉट टू स्लॉट्स होंगे जिसको यूज़ करके आप यहाँ पे एस एस को इंस्टॉल कर सकते हैं। और दोस्तों ईच यहाँ पे जो स्लॉट होगा उसका जो मैक्सिमम कैपेसिटी होगी वन टी बी की होगी, तो आप यहाँ पे अप टू टू टी बी तक का एस एस डी को इंस्टॉल कर सकते हैं। और उसके बाद में अगर हम यहाँ बात करें कीबोर्ड के बारे में, तो यहाँ पे पर की आर जी बी लाइटिंग का कीबोर्ड आपको देखने को मिल जाएगा। और साथ में यहाँ पे वाईफाई सिक्स भी आपको देखने को मिला है, ब्लूटूथ फाइव भी देखने को मिल रहा है, ऑडियो जैक भी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। और दोस्तों यहाँ पे पोर्ट्स के बारे में अगर बात करें यहाँ पे तो R J forty five port available है, H D M I port, उसी के साथ में यू एस बी थ्री पॉइंट टू का यहाँ पे जनरेशन वन का तीन पोर्ट्स आपको देखने को मिल जाएगा। और साथ में यहाँ पे U S B three point two type C type का एक आपको पोर्ट यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। और दोस्तों बैटरी परफॉर्मेंस के बारे में बात करें यहाँ पे तो 65 यहाँ पे वॉट आवर्स की बैटरी आपको देखने को मिलेगी, साथ में 230 वॉट्स का यहाँ पे अडाप्टर आपको मिलेगा और कुछ वेरिएंट्स में आपको 280 वॉट्स का भी अडाप्टर देखने को मिल सकता है। ओवर इन ऑल ये जो दोनों ही Laptops मिलने वाले हैं हमको एक काफ़ी अच्छे परफॉर्मेंस प्रोवाइड करेंगे। और हमारे पास में यहाँ पे कुछ इनिशियल Benchmarks हैं जिसके बारे में आज हम बात करने वाले हैं। तो दोस्तों सबसे पहली चीज़ यहाँ पे हमारे पास में एक लैपटॉप अवेलेबल है जो कि Intel Core i seven processor के साथ में आता है, जिसमें हमको ten thousand eight seventy H processor देखने को मिलता है। तो दोस्तों यहाँ पे जो सिंगल कोर Benchmark स्कोर है गीक बेंच पे हमको देखने को मिला है वो है 1288 का। और वहीं पे अगर हम यहाँ मल्टी कोर Benchmark स्कोर्स के बारे में बात करें तो हम 7854 का स्कोर्स हमको देखने को मिल रहा है। तो दोस्तों ओवर इन ऑल यहाँ पे जो सीपीयू Benchmark स्कोर्स हैं वो काफ़ी अच्छे हैं। और दोस्तों यहाँ पे जो जीपीयू Benchmark स्कोर्स है वो भी हमको यहाँ पे काफ़ी अच्छे देखने को मिले in comparison to R T X twenty sixty and R T X twenty seventy. सबसे पहले अगर हम यहाँ पे आर टी एक्स 3060 के बारे में बात करें जो कि एक लैपटॉप में हमको देखने को मिला, तो यहाँ पे जो गीक बेंच फाइव का ओपन सी एल स्कोर है वो one lakh seven thousand and seven hundred nine यहाँ पे स्कोर हमको देखने को मिला। तो दोस्तों काफ़ी अच्छा बेटर परफॉर्मेंस हमको देखने को मिल रहा है। अगर हम इसको कंपेयर करें आर टी एक्स 2060 से जो कि हमको लीजन फाइव पी आई में देखने को मिला है, तो वहाँ पे 74,000 का स्कोर हमको देखने को मिल रहा था, लेकिन यहाँ पे 1 लाख का स्कोर हमको देखने को मिला जो कि उससे भी ज़्यादा है। तो दोस्तों यहाँ पे ऑलमोस्ट 30,000 का स्कोर हमको ज़्यादा देखने को मिल रहा है और काफ़ी बेटर यहाँ पे परफॉर्मेंस आपको देखने को मिल सकता है। लाइक यहाँ पे twenty five to thirty percent आपको इंप्रोवाइज परफॉर्मेंस देखने को मिल सकता है आर टी एक्स 3060 में। उसी के साथ में अगर आप यहाँ पे आर टी एक्स 3070 में जाते हैं तो वहाँ पे और भी अच्छा परफॉर्मेंस हमको देखने को मिल रहा है। One lakh thirty two thousand three hundred and fifty three का स्कोर हमको देखने को मिला, जो कि क्यूडा कोर स्कोर है यहाँ पे। तो दोस्तों यहाँ पे ओवर इन ऑल अगर हम बात करें तो यहाँ पे काफ़ी अच्छा बूस्टेड परफॉर्मेंस हमको देखने में मिलने वाला है, मतलब कि 25 टू 30% का आपको बूस्ट मिलने वाला है आपको प्रीवियस जनरेशन से। तो दोस्तों इसीलिए यहाँ पे जो जीपी परफॉर्मेंस है इन दोनों ही Laptops में काफ़ी अच्छे परफॉर्म कर रहे हैं। तो दोस्तों ये दोनों ही Laptops जो है एक्सपेक्टेड है कि अप्रैल 2021 में लॉन्च हो सकते हैं, जैसा कि हमको ऑलरेडी एमएसआई ने कंफर्म किया है कल। और दोस्तों इसके बाद में हम इन दोनों Laptops के इनडेप्थ Benchmark स्कोर्स भी लेके आने वाले हैं ताकि आपको एक्जैक्टली यहाँ पे डिसीजन लेने में आसानी हो सके। तो दोस्तों हमको सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा ताकि आपको यहाँ Benchmark स्कोर्स मिल सके और, और भी ऐसे इन्फॉर्मेशन आपको मिलते रहे। तो अगर आपको हमारा आज का वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना ना भूलें, सब्सक्राइब कर दीजिए हमारे चैनल को। और मिलते हैं एक दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।